नमस्ते बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों, हम लोग अक्षरों को मिलाकर शब्द बना रहे थे. हमने तीन अक्षर को मिलाकर शब्द बनाना सीख लिया था. अब आज बच्चों हम चार अक्षरों को मिलाएंगे और उनसे शब्द बनाएंगे. चलिए आजीनी की ही प्रैक्टिस करते हैं बच्चों यहाँ पे मैंने अक्षर लिया है क-स-र-त बच्चों जब चार अक्षर होते हैं तो दो-दो अक्षरों को मिला कर बोलते हैं तो हमें बोलने में आसानी होती है और शब्ड भी सही बनता है ठीक है जैसे क और सा पहले इनको मिलाएंगे तो दोनों शब्ड मिला के बन गए कस अब इनको मिलाएंगे र और त रत अब सबको एक साथ बोलेंगे कस कस रत रत अब एक साथ चारों को बोलते हैं कस कस रत रत अब एक साथ बोलिए कस रत आप बोलिए बच्चो Very good अब अगला अक्षर है सरा दोनों को मिलाया सर का स कस अब सबको एक साथ बोलते हैं सर कस अब एक साथ चारो को बोलिए सर कस सर कस सर कस आप बोलिए बच्चो Very nice अब अगला है तोनों को मिलाया थर मस एक साथ बोलेंगे थर मस थर मस अब बोलिए Very good अब अगला है खा खट मा ल मल अब एक साथ बोलते हैं खा खट मा ल मल चारों के एक साथ बोलिए खट मल खट मल आप बोलिए Very good अगला है अब एक साथ बोलेंगे अब बोलेंगे अब अगला है अजगर अब बोलिए Very good अगला है पन पन घट एक साथ बोलेंगे पन पन घट अब बोलिए बच्चों Very good अब अगला है अब अगला है अब बोलेंगे अब बोलिए बच्चों Very nice अगला है अब अगला है अब अगला है आप बोलिए बरगद अगला है अगला है अगला है अगला है एक साथ बोलेंगे आप बोलिए बच्चों गर्दन अगला है अफ अफ सारसर अफ सारसर अफ सर आप बोले बच्चों अफ सर वेली गोट अगला है उ उप उप वा न वन एक साथ बोलेंगे उप उप वा न वन उप वन आप बोले बच्चों उप वन गोट चाब अब अगला है शर शर बात बत अब एक साथ बोलेंगे शर शर बत शर बत आप बोले बच्चों शर बत बहुत अच्छा बोला बच्चों आप लोगों ने याद रखेगा जब चार अक्षरों वाला शर बत तो उसमें हम दो-दो अक्षरों को मिला कर बोलते हैं तो हमें बोलने में आसानी होती है और अच्छे से और सही शब्द बोलते हैं इसके आप खोब प्रैक्टिस करना नयने शब्द बनाना और खोब अभ्यास करना तब फिर मिलेंगे बाई बत्चू बाई बाई